नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, आज हम लोग आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल में और आपको ये बताते हुए हमें खुशी हो रही है कि हम सभी क्लासेस की वर्कशीट जो हैं डाल चुके हैं इस हफ्ते की, और हर बार हम पिछले दो तीन हफ्ते से सभी क्लासेस की वर्कशीट्स केजी से लेकर टेंथ तक सभी डालते हैं और ऐसा सिर्फ हमारे चैनल पर ही हो रहा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख भी सकते हैं। तो देखिए बेटा, तेईस तारीख की वर्कशीट है क्लास थर्ड इंग्लिश की, worksheet number 152। Do you know, और इसके बारे में हम देखते हैं तो ये जो व्यक्ति हैं ये सुभाष चंद्र बोस हैं बेटा, ये हमारे यहाँ नेताजी के नाम से भी जाने जाते थे। इनका जन्म तेईस एक अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था। He was a hero born with dream for a free India. ये क्या चाहते थे कि भारत आज़ाद हो जल्दी से जल्दी। इनका कहना था one individual may die for an idea, कि एक व्यक्ति का उसके विचार जो है वो तो मौत हो सकते हैं, बट द आइडिया, लेकिन उसका जो आइडिया है अब उसकी मौत के बाद भी, after his death incarnate itself into thousand life, उसका विचार हज़ारों ज़िंदगी में जाकर अपनी जगह बना लेता है। तो अब देखिए, टुडे इज 23 January, कल की वर्कशीट है आपकी। आज के दिन बर्थ हुआ था सुभाष चंद्र बोस का। He was a great nationalist who motivated Indians with his famous slogan Jai Hind. वह भारत के एक बहुत ही फेमस राष्ट्रवादी थे जिन्होंने भारत वालों को, भारतवासियों को मोटिवेट किया था, प्रोत्साहन दिया था जय हिंद के नारे से। He had established the Azad Hind Fauj to counter the British rule in India. उन्होंने भारत में आज़ाद हिंद फौज बनाई थी ताकि वो विरोध कर सके किसका, ब्रिटिश रूल का भारत में, ब्रिटिश शासन का। Subhash Chandra Bose inspired millions of youth to join the struggle for independence in India. Subhash Chandra Bose ने लाखों लाखों करोड़ों लोगों को इंस्पायर किया कि वो लोग आकर ज्वाइन करें भारत के स्ट्रगल में। किस स्ट्रगल में बेटा? कि भारत को आज़ाद हमें कराना है। पीपल अक्रॉस इंडिया, इस दिन को भारत में चारों तरफ लोग सेलिब्रेट करते हैं टू ओनर नेताजी, जिस नाम से उन्हें जाना जाता है नेताजी, उन्हीं के नाम पर इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। अब देखिए, आपको यहाँ पर बताया गया, hello my dear children, do you know there are many ways to share our feelings and thoughts with other. क्या तुम जानते हो कि अपने विचार और अपनी भावनाओं दूसरों के साथ प्रकट करने के हमारे पास बहुत सारे रास्ते होते हैं। Letter writing is one of the ways, और पत्र लिखना उसमें से एक रास्ता है। In poem what's in the mail box, की मेल बॉक्स में क्या है जो हमारे पास पोएम थी। The little girl wishes to receive letters like her mom and dad. छोटी लड़की चाहती थी कि उसके माता पिता उससे पत्र लिखें। Can you help her find out what are the things associated with letter और मेल्स। क्या आप उसकी मदद कर सकते हैं कि लेटर और मेल्स के साथ क्या चीज़ें जुड़ी होती हैं। इनसर्कल देम और ड्रॉ देयर पिक्चर्स। उनको आप इनसर्कल कर दीजिए जो चीज़ें उसको चाहिए होंगी। तो भाई एक तो डाकिया चाहिए होगा जो लेटर दे के आए, एक लेटर चाहिए होगा और एक पोस्ट ऑफिस चाहिए होगा। ये तीन चीज़ें उनको चाहिए होंगी बेटा। इनसर्कल मैंने कर दी। अब दूसरा क्वेश्चन है, let's trace the journey of the letter by arranging the following sentence in correct sequence. कि आप जो लेटर है वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाता है, इस जर्नी को आपको ट्रेस करना है। तो राइटिंग ए लेटर, सबसे पहला पॉइंट। बी पॉइंट हो गया addressing the envelope, C point हो गया posting the letter, D point हो गया sorting the mails at post office, sort करके फिर उसको ई पॉइंट हो जाएगा ट्रांसपोर्टिंग द लेटर, और एफ पार्ट हो जाएगा जहाँ पहुँचना था उसके बाद उसका डिलीवरी, डिलीवरिंग द लेटर। तो बच्चों इसी के साथ आपकी वर्कशीट हो चुकी है। आप इसके अलावा अपनी बुक में जो 118, 120 पेज पे वो भी वर्कशीट करके देख सकते हैं और इंग्लिश वर्कबुक वो भी आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपका वीडियो पसंद आई होगी बच्चों। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।